आज हमारे किचन में बन रही है बहुत ही मज़ेतार सी रेसिपी जिसका नाम है स्टीम पीफ रोस्ट ये आप लोग ज़रूर ट्राइ कीचेगा सबको ही बहुत पसंद आए कि अपने गर में जब भी बनाती हूं तो सब लोग बहुत जादा एप्रिशेट करते हैं इस रेसिपी को चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ सबसे पहले मैंने लिया है पीफ मैंने लिया है हाफ एजी और इसके मैंने पीसे कड लिये हैं आप लोग अगर अंडर कट का भीफ इसके अंदर मैं जहों वाटर एड करूंगी इतना के जो है यह बीफ पूरा कवर हो जाए यह मैंने कवर कर दिया है यह बीफ को आपो दिख सकते हैं अचा इसके बाद मैं इसमें एड करूंगी विनेगर विनेगर है 1 3rd कप और इसी में मैं साथ मैं एड कर दूंगी यह बीफ तब इसकी ऐसी शकर है आप लोग कन्फिउस नहीं हो यह गाँ आप लोग नॉर्मल सॉल भी उसकर सकते हैं अचा इसको हम मिक्स कर लेंगे विनेगर और सॉल्ट इसके अंदर मैंने मिक्स किया है और मैं इसको एक से दो खंटे के लिए मैरिनेट कर दूंगी ताक इसके लिए दही योगर्ट वन कप सॉल्ट वन टीस्पून और एस पर यूर टेस्ट रैग चिली पॉर्डर वन टीस्पून यह जिंजर गार्लिक पॉर्डर है अगर आपके पास जिंजर गार्लिक पॉर्डर ना हो तो आप लोग पेस्ट भी ले सकते हैं 1.5 टीस्पून आप निखें में को सुली अच्छा तानिए पॉर्डर वह थे लिए हैं 1.5 टीस्पून चार्ट मसाला ऑन टीस्पून गापपर वन लेमन टू टीबिल इस्पून टॉमैटो काचप चंचाप को यंडर पॉर्ड जो हमने लिए हैं 2.5 टीस्पून कूमिन पॉर्डर दमिन आप जो है ठिक ठिक लेंगे बिल्कुल भी ऐसी मत लीजाए कि पत्ली पानी हो थिक योगर्ट लेरी है आपने वन कफ के अंदर मैं डाल रही हूं आप बाकी कीज है मैंने जो है पॉड़र इसलिए लिया है थाकि हमारा जो मैरिनेशन हो लिप्विड फॉम में ना हो वनना अगए वाटर आई चीजें दाल दो तो फिर वाटरी वाटरी हो जाती है मैरिनेशन आपकी अच्छा ये गार्लिक पॉडर चार्ट मसाला ब्लैक पिपर पॉडर गोरि लेंगे तो दिलावा कैचप और लेमन जूस ये सब चीजें आप दाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे इस मेरिनेशन को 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 अच्छे स अब मैं इसको जह है डीफ्राइ करूंगी आपने बहुत जादा इसको पेज आंच पे डीफ्राइ नहीं करना है नॉर्मल इस पे करना है टेमपेचर पे ताके जो है यह हाफ दन जाए हाफ दन हो जाएगा तो हम इसको फिर रिमूव करेंगे और इसको मेरिनेशन में इसकी ए बहुत आदा जाल नहीं करना है आपने इन पीसिस को बस एक तु 10 मिंट आपने इसको फ्राइ करना है और रिभर कर देना है अचा यह देखे हैं यह फ्राइ हो चुके हैं हमें इसको कंप्लीट नहीं करना मैंना अपुझ एक बताया था कि हम सिर आज से 10 मिंट बहुत भी और आपने वो मीटियम तु लो फ्राइम पर ट्राइ करना है बस यह चलर इसका ऐसा ही हो तो आप इसको फिर रिमूफ कर लीजेगा और रिमूफ करने के बाद मैं इसको मैरिनेशन जो में रखी भी बना के मैं उसके अंदर इसको एड़ करूँगी इसका अच्छा यह मैं इसको मिक्स कर लूँगी अच्छे से और अच्छे से मिक्स करने के बाद जो है मैं इसको 15-20 मिंड के लिए इसी मेरिनेशन के अंदर छोड़ दूँगी और फिर उसके बाद हम इसको करेंगी स्टीम बाकि यह कंप्लीट जो को खोगा वो यह होगा स्टीम में अपनी अ काली मिर्च है और सबोद धनिया है कोईन की टी मापता देती हूं तू टी स्पून जो है साबो धनिया है और फिर टी स्टीक स्टार चीनी की there and ब्लेक पेपर जो साबोद काली मिर्च होती है है वह मैंने लीए 4-5 और 4-5 द टीम मैंने लेए मैंने दाब दिया है निंचे से चूला हमारे कुला हुआ है और इसी पतीले में आप indem रखेंगे स्ट्रेशन तर रेहे हूं के और असी इंदर रख हुं ठीक है और इसके ऊपर हमें से अब इस रेम करेंगे इसके लोगे हम रखलेट मिदोंगा स्रेल अब है नियुक्ते विस बोची कोई जबहे हमाचि अधी सब्सक्राइब, आप युझे मिल चिवित आप रही हो उपर के लिये हैं, जड़े दाले के लिए हडी मिल्चे और लैमनक के सलईश कर दे लिये दें जदें, आप लोग बिदा आप लोग आप लेमन के सबस्क्राइन, ल माग पर लेमन के लिए खाले न क प्रेशने शर्ट के लिए ग्रेन चिली में अप्रेशने करें जीए अन्ट काई पूल रिग्रेशन पर आपशने मेंगया आप अपने हिसाब से एट की जगा इंगा इसाब चीट है सब्सक्राइब को अगर थोड़ी कसर लगेगी हमें तो फिर हम इसको थोड़ी देर और कवर कर देंगे यह बिल्कुल कंप्लीटली को खो चुका है क्योंकि मैंने इसकंदर फोर्क इन किया था तो यह तूटने लगा है यह बीफ तो अब मैं सब्सक्राइब कर लूँ और मैं आपको फाइनल लोग भी दिखा दूँ इसका अच्छा यह मैंने कर लिया है डिश आउट आप देख सकते हैं हमारा मसितार साथ बीफ स्टीम रोस्ट तयार है यह मैंने सर्फ किया है विद अनियन रिंग्स और वाइता आप इसक आप लोगों को आइडिया हो जाए यह देख सकते हैं कितना सॉफ्ट एंड जूसी अंदर से यह देखे हैं कोई और पीस भी दिखाना चाहें दूर भी लिखा सकती होना है यह आपे सामने ताकि आप लोगों को पदा चल जड़ा है अच्छे से टेंडर होगरा है यह अच् जरूर ट्राइ कीजएगा मेरी आप लोगो यह रैसिपी और अपना फीदबैक मुझे जरूर दीजगा किया लोगों कैसी लगी मेरी आज की यह रैसिपी मिलते में अपनी नेक्स रैसिपी में जबते अपना पहुत खयाल रखें आला हाफिज